हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फंक्शन की का यूज़। हमारे कीबोर्ड में F1 से F12 तक जो की होती है उसे कहते हैं फंक्शन की। अब चलिए इसका एक एक करके यूज़ देखते हैं। सबसे फर्स्ट है F1। F1 का यूज़ होता है हेल्प के लिए। आपको computer सिस्टम में कहीं पे भी हेल्प चाहिए तो प्रेस कीजिए F1। इसके बाद है F2। F2 का यूज़ होता है किसी भी फाइल या फोल्डर को रीनेम करने के लिए, आप प्रेस कर सकते हैं F2 और कर सकते हैं। सेकेंड यूज़ है रीलोड। अगर आप इंटरनेट पे काम कर रहे हैं, पेज रीलोड करने के लिए भी आपको प्रेस करना होगा F2। फिर है हमारा F3। इसका यूज़ होता है सर्चिंग के लिए। अगर आप कुछ भी सर्च कर रहे हैं, नहीं मिल रहा है तो प्रेस कीजिए F3 और वहाँ से सर्च कर लीजिए। फिर है हमारा अल्ट F4। इसका यूज़ दो होता है, फर्स्ट है शट डाउन और सेकेंड है क्लोज। लेकिन F4 कभी सिंगल यूज नहीं होता है, इसके साथ में हम यूज करते हैं अल्ट। अल्ट F4 जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो सबसे फर्स्ट काम क्या होगा, क्लोज का। आपकी जितनी भी फाइलें खुली रहेगी वो एक एक करके बंद हो जाएगी। फिर सेकंड है हमारा शट डाउन। इसके लिए भी हम अल्ट F4 प्रेस करते हैं और आप यहाँ से रीस्टार्ट भी कर सकते हैं एरो की का यूज़ करके। फिर है हमारा F5। इसका यूज़ होता है फर्स्ट रिफ्रेश के लिए। आप अपने डेस्कटॉप को रिफ्रेश करने के लिए प्रेस कीजिए F5। फिर है हमारा स्लाइड शो। आप जब पावर पॉइंट बना लेते हैं वहाँ पे उसे प्रेजेंट करने के लिए आपको प्रेस करना रहता है F5। इससे हमारा स्लाइड शो होने लगता है। F6 का यूज़ होता है हाईलाइट एड्रेस बार। इंटरनेट पे जो हमारा एड्रेस बार होता है उसे हाईलाइट करने के लिए आप प्रेस कीजिए F6 और बिना माउस का यूज़ किए आप वहाँ पे कुछ भी सर्च कर सकते हैं नया चीज़। फिर है हमारा F7 check spelling and grammars. इसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है एम एस ऑफिस में स्पेलिंग और ग्रामर्स को चेक करने के लिए। F8 का यूज़ होता है बूट मेनू ओपन करने के लिए। फिर है हमारा F9 रिमूव सिलेक्टेड आइटम। जितने भी आइटम्स को आप सिलेक्ट करके रखे रहेंगे फिर F9 जैसे ही प्रेस करेंगे वो रिमूव हो जाएगा। इसके बाद है हमारा F10। F10 का यूज़ हम दो चीज़ के लिए करते हैं। फर्स्ट है active menu bar in M S Word. सिर्फ एम एस वर्ड ही नहीं, आप एक्सेल, पावर पॉइंट किसी भी चीज़ का अगर मेनू बार को एक्टिव करना चाहते हैं तो प्रेस कीजिए F10। सेकेंड इसका यूज़ होता है shift plus F10। Right click, जो काम हमारा माउस करता है वो काम आप शिफ्ट प्लस F10 प्रेस करके भी कर सकते हैं अगर आपका माउस ख़राब हो गया है तो। फिर है F11 फुल स्क्रीन। अगर आप इंटरनेट पे कोई वीडियो देख रहे हैं उस स्क्रीन को फुल करना चाहते हैं तो प्रेस कीजिए F11। फिर अगर आप उस स्क्रीन को छोटा करना चाहते हैं तो फिर से आपको प्रेस करना होगा F11। लास्ट है F12। सेव एज का डायलॉग बॉक्स ओपन करता है F12। आप उस फाइल को अपने मन चाहे लोकेशन में सेव कर सकते हैं F12 का यूज़ करके।